हर साल धनतेरस के शुभ अवसर पर कोई नई वस्तु खरीदने की प्रथा है, लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसे भी वस्तुएं हैं जिसे धनतेरस के दिन खरीदना अशुभ माना जाता है। आइए इस वीडियो के माध्यम से देखें कौन से वस्तुएं धनतेरस के दिन खरीदना शुभ और अशुभ माना जाता है। सबसे पहले दीपावली में प्रयोग किए जाने वाले लक्ष्मी माता और गणेश जी की मूर्ति धनतेरस के दिन खरीदना जीवन में सौभाग्य लाता है। माता लक्ष्मी की धन वर्षा करती हुई मूर्ति दिवाली के लिए उपयुक्त मानी जाती है। वहीं धनतेरस के दिन गलती से भी लोहे की वस्तुएं ना खरीदे, ये शनि देव के प्रतीक है। धनतेरस के दिन चांदी के सिक्के, आभूषण आदि की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। लक्ष्मी पूजा के दिन चांदी के इन वस्तुओं की पूजा करें। काले और गहरे नीले रंग के वस्तुएं बिल्कुल ना खरीदें इस दिन। आप शायद सुन के चौंक जाएं, लेकिन धनतेरस के दिन झाड़ू ज़रूर खरीदें। झाड़ू को माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। दरिद्रता का नाश होता है। प्लास्टिक व चीनी मिट्टी की कोई भी चीज़ें धनतेरस के दिन ना खरीदें। ये वस्तु शुभता का प्रतीक नहीं माना जाता धनतेरस के दिन। साधारण मिट्टी के दिए से भी काफ़ी लाभ होगा। ये मिट्टी के दिए धनतेरस के दिन शुभ माने जाते हैं। भूल कर भी धनतेरस के दिन स्टील अथवा एल्यूमिनियम के बर्तन ना खरीदें। इनको अशुभ माना जाता है क्योंकि यह राहु का प्रतीक है। राहु दुर्भाग्य दर्शाता है। आशा करती हूँ इस वीडियो से आपको कोई नई जानकारी मिली होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, करें ये वीडियो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। आपकी धनतेरस और दिवाली शुभ रहे, यही आशा करते हुए वीडियो समाप्त करते हैं। नए दर्शक चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए करें चैनल लाइक, subscribe और बेल पे टैप। फिर मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो के साथ। तब तक बाय बाय।